इसी भी शुकरे थे बड़ी खबर का बोपाल से बड़ी खबर हैं चिनबारा के दोरे पर रहने वाले हैं चिनबारा जिलिय जाएंगे जहाफर पडरी कायों से मुलाकात करेंगे जमीनी स्तर्प आ कॉंगरसों के सरीके से मजश्बूत करना है उसको लेकर भी बाचीत होगी क्योंकि जिस तरीके से फिलाल कॉंग्रेस हाथ से हाथ जुड़ो अभ्यान चला रही है और इस अभ्यान के जरिये लगतार जनता के बीच कॉंग्रेस जा रही है सायोगी ब्रिजेश हमार सत लगतार बने वे ब्रिजेश मिशन 2023 में PCC चीफ कमलनाथ जूट चुकिया और इसी करी में चुनबारा के दोरे पर रहने वाले कितना खास है यह पिल्कुल लेकि चुनबारा के दोरे पर हैं कमलनाथ वैसी तो हर संभाग के दोरा कर रही हैं लेकिन चुनबारा पर खास फोकस है और कमलनाथ के गड़ भी है इसलिए तमाम पदाधिकारियों के जो जिले और संभाग के हैं उनकी बैठक आज चुनबारा में बुलाई गई हैं उनके मेल मुलाकात करेंगे कॉंग्रेस में कसावट और जो दमीनी इससर पर चलने वाली कॉंग्रेस की योजनाए और टार्गेट और काम जो हैं उनकी समिक्षा जो है बेख करने वाले हैं तो आज दिन बर चुनबारा के दोरे पर कमलनाथ रहेंगे कॉंग्रेस को मजबूत ही देने के लिए के तरह की बैठकों का आईजन किया गया है बिलकुल बिजिश कही तरह के बैठकों का आईजन किया गया है लेकिन एक तरफ हम देख रहे हैं जो सरीके से हाथ से हाथ जोड़ो अभ्यान कॉंग्रेस के तरफ से जारी किया गया है लगतार जुनता के बीच उजा रही है कॉंग्रेस और अब जो है लगतार जो बैटकों का दौर है वो भी देखने को मिल रहा है कहीना कई पददीकारी को रिशाज जो है वो किया जा रहा है ब्रिजिश लगतार दौरे पर अनुपुर के दौरे कर चुके हैं जहाँ स्की हम पहुंच रहे हैं लेकिन कॉंग्रस भी अब एक्टिव मोर्ड में नज़र आ रही है बिल्कुल ब्रिजिश बने रिएगा और भी खबर बोजानकारी हासिल करेंगे तो मिश्रम 2023 में PCC चीफ कमलनाथ जूट चुके हैं और ऐसे में ताबार तोड बैठके हैं और इसी के साथ पदादिकारियों को जीत का मंत्र भी देंगे कॉंग्रस को जमीनी स्थवत पके सरीके से मजबूत करना है उसकी कावायाद भी तेज हूँ